नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे Nityasadhana में आपका स्वागत करते हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे पूजा पाठ, कोई भी उपाय व्रत करके आप थक चुके हैं, मां लक्ष्मी का वास आपके घर में नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आप ध्यान दीजिए, कहीं या 11 दोष तो आपके घर में नहीं हैं, इस बात का विशेष ध्यान दे दीजिए। गरुड़ वाहिनी लक्ष्मी आपके घर में तभी वास करेंगी जब ये दोष आपके घर में नहीं रहेंगे। कोई भी पूजा करेंगे, पाठ करेंगे, व्रत करेंगे, अगर यह दोष आपके घर में रहेंगे तो आपके घर में लक्ष्मी का वास नहीं होगा। दोस्तों सर्वप्रथम पहली बात, सूर्योदय के बाद हमें नहीं जगना चाहिए, सूर्योदय के पहले जगना चाहिए। दोस्तों सूर्योदय के पहले जगें, सूर्य का हमें प्रणाम करना चाहिए। आप देखे होंगे कोई भी सफल व्यक्ति सूर्योदय के पहले ही जगता है, उसका सफलता का मूल कारण यही होता है। अगर वैज्ञानिक दृष्टि से देखा जाए तो दोस्तों हमें शारीरिक लाभ भी मिलते हैं। अगर आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो कोई भी सफल व्यक्ति सूर्योदय के बाद नहीं जगता है, सूर्योदय से पहले जगता है। तो इस बात का हमें विशेष ध्यान देना चाहिए। दूसरी चीज़ दोस्तों, जिस पर्स में हम पैसा रखते हैं उस पर्स को साफ सुथरा रखना चाहिए, कटा फटा न हो। नारद पुराण में लिखा गया है कि जहाँ सफाई रहती है वहाँ ही माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो दोस्तों जो भी अपना पर्स है उसमें जब आप पैसे रखते हैं तो क्रमबद्ध तरीके से रखें और अपना पर्स का ध्यान दें कि वो कटा फिटा ना हो। और अपने पर्स में हो सके तो गणेश जी और माता लक्ष्मी का फोटो जरूर रखना चाहिए। और हर दीपावली, जब आप एक साल में दीपावली आती है तो अगर आप सक्षम हैं तो पर्स को बदल देना चाहिए। फिर अगली चीज़ दोस्तों बताना चाहूँगा, मंगलवार के दिन, मंगलवार के दिन किसी से कर्ज नहीं लेना चाहिए। मंगलवार के दिन लिया हुआ कर्ज हम जल्दी चुका नहीं पाते हैं, इस वजह से मंगलवार के दिन कर्ज लेने से बचे। मंगलवार के दिन सेविंग नहीं करना चाहिए। औरतों को बाल नहीं धोना चाहिए, इससे ऋण, रोग और शत्रु तीनों हमारे ऊपर हावी होते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ से आपको बचना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, घर में कबाड़ इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए, इससे आप बचें। घर में जैसे चप्पल हैं, जो चीज़ें थोड़ी थोड़ी टूट गई हैं हम उसे नहीं यूज कर रहे हैं, या कोई ऐसी चीज़ है जैसे टीवी है या कोई ऐसा कबाड़ है जिसका हमें यूज नहीं करना है, कुर्सी है, टूट गई है उसका हम यूज नहीं करते हैं तो उसे हम रख देते हैं, तो ऐसा आप न करें। फटे हुए कपड़े हों, यह सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इसे नहीं घर में रखनी चाहिए, उसे घर के बाहर रख देनी चाहिए, उसे कबाड़ में बेच देनी चाहिए या कहीं फेंक देनी चाहिए, लेकिन अपने घर में या घर के छत पर इस चीज़ को नहीं रखना चाहिए, नहीं तो ये नकारात्मकता फैलाती है और इससे हमारे ऊपर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है, इससे हमारा राहु खराब होता है। तो दोस्तों इस चीज़ से आप बचें। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, इलेक्ट्रिक सामान। इलेक्ट्रिक सामान जो चीज़ हमारे यूज में है वही चीज़ घर में रखना चाहिए, या ख़राब इलेक्ट्रिक सामान अपने घर में नहीं रखना चाहिए। जैसे घड़ी है, पंखे हैं, कूलर है, जो चीज़ ख़राब हो चुका है उसे बना करके आप यूज में ले सकते हैं, या आज ख़राब हो गया तो दो चार दिन में हम बनवा लें, लेकिन अगर ख़राब चीज़ें ज़्यादा दिन से पड़ी हों तो उसे घर से बाहर कर देने चाहिए। इससे शनि और राहु ख़राब होते हैं। दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान देना चाहिए, जो भी इलेक्ट्रिक सामान हम खरीदें उसे कृष्ण पक्ष में खरीदना चाहिए, यह बहुत ही लाभकारी होता है। दोस्तों अगली चीज़ बताना चाहूँगा, रात में जूठा बर्तन नहीं छोड़ना चाहिए। हमारे किचन में हम खाना खाने के बाद में जूठा बर्तन अगले दिन धोने के लिए छोड़ देते हैं या बेड के नीचे छोड़ देते हैं, सोफे के नीचे छोड़ देते हैं, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। हमारे किचन में अन्नपूर्णा, माँ अन्नपूर्णा का वास होता है, इस वजह से रात में माँ लक्ष्मी भ्रमण करती हैं, इस वजह से हमें रात में जो भी हम अपना बर्तन खाना खाने के बाद जो बर्तन होता है उसे साफ़ सुथरा करके ही सोना चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान देना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, झाड़ू। झाड़ू लगा करके, जैसे हम झाड़ू लगाते हैं अपने घर में और एक दिन दो दिन का इकट्ठा हो जाता है तब गंदगी को बाहर ले जाके कबाड़ को फेंकते हैं, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। हमें अपने घर की सर सफाई करने के बाद में जो भी कूड़ा करकट निकल रहा है उसे ले जा कर के घर के बाहर फेंक देनी चाहिए। इससे घर में नकारात्मकता जन्म लेती है और हमारे ऊपर इसका प्रभाव बहुत ही बुरा पड़ता है। दोस्तों अगली चीज़ बताना चाहूँगा, जो भी हम भोजन करते हैं उसका कुछ हिस्सा गाय को, कुत्ते को, कौवे को देनी चाहिए। जैसे पहली रोटी गाय को देनी चाहिए, आखिरी रोटी कुत्ते को देनी चाहिए, या छत पर कुछ कच्चे अनाज, चावल, गेहूं कुछ आप ले जा कर के डाल दें, जिससे कि चिड़िया खा ले, कौवे खा लें, या जो निरीह जीव हैं उसका अगर पेट भरता है दोस्तों तो उससे परमात्मा हमारे ऊपर स्वयं तत्पर रहते हैं। तो दोस्तों, इस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए। अमावस्या तिथि के दिन मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का त्यौहार माना जाता है। इस वजह से अमावस्या तिथि के दिन पीपल वृक्ष पीपल वृक्ष में जल और दूध डालकर इसे जरूर सींचना चाहिए। पीपल वृक्ष में जल और दूध अगर हम डालते हैं तो हमारे इससे पितृदोष में शांति मिलती है और अगर हमारे पितृदोष प्रसन्न होते हैं, पितृ प्रसन्न रहते हैं तो हमें किसी प्रकार का दोष नहीं लगता है। अगर पितृदोष अगर हमारे ऊपर लगता है, पितृ हमारे हमसे नाराज रहते हैं तो मांगलिक कार्य में रुकावट आती है, घर में बीमारियां फैलती हैं, घर में झगड़े होते हैं। तो दोस्तों, यह कार्य आपको जरूर करना चाहिए। दूसरी चीज़ दोस्तों, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन अपने दरवाजे पर सफाई करके, जल छिड़क करके और दोनों तरफ अपने मेन गेट के दोनों तरफ स्वास्तिक का चिन्ह जरूर बनाना चाहिए। अगर इसे चाहते हैं आप तो हर हफ्ते अगर करना चाहते हैं तो शनिवार के दिन भी कर सकते हैं, नहीं तो अमावस्या और पूर्णिमा के दिन तो जरूर यह कार्य करना चाहिए। इससे घर में मां लक्ष्मी का वास होता है और अस्थाई वास हमारे घर में मां लक्ष्मी, जहाँ पे आप जानते ही होंगे, जहाँ पे सफाई होती है वहाँ पे मां लक्ष्मी का वास होता है। तो यह कार्य आपको जरूर करना चाहिए। दोस्तों, प्रतिदिन प्रतिदिन संध्या के समय अपने घर में धूप जरूर दिखाना चाहिए। सर्वप्रथम हमें धूप अपने घर के मंदिर में दिखाना चाहिए, उसके बाद में पूरे घर में दिखाना चाहिए। फिर जहाँ हमारा पैसा रुपया रखा हो, तिजोरी हो, उसमें दिखानी चाहिए और पूरे घर में दिखाने के बाद अपने मेन गेट पर दिखाएं। उसके बाद ले जा कर के धूप को अपने पूजा स्थान पर रख दें। धूप दिखाते हुए अगर माँ लक्ष्मी का कोई मंत्र जानते हैं तो इसे जपना चाहिए, विष्णु मंत्र जानते हैं तो उसे जपना चाहिए, आ नहीं तो कुछ भी मन से बोलते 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 रहना चाहिए। कोई भी मंत्र या राम राम सीता राम कुछ भी बोलते रहना चाहिए और धूप दिखा करके अपने घर का जो भी पूजा स्थान है वहाँ रख देना चाहिए। दोस्तों, अगली चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आपके घर कोई भिखारी आ जाता है, याचक आ जाता है, ब्राह्मण आ जाता है तो उसे संतुष्ट करके भेजना चाहिए। उसे कुछ न कुछ दे करके या जल पिला करके ही भेजना चाहिए, लेकिन उसे असंतुष्ट करके नहीं भेजना चाहिए। दोस्तों, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, आप किसी भी मंदिर में जाते हैं या आपके घर का मंदिर जो भी है, आप पूजा आराधना करने जाते हैं तो उसमें जो भी प्रसाद लेके जाते हैं उसमें तुलसी दल डाल के आप प्रसाद चढ़ाते हैं तो आप इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा कि हर भगवान को तो हम जैसे जैसे चढ़ा देते हैं और जो चढ़ाने के बाद प्रसाद अगर भगवान शिव भी रहते हैं तो उन्हें भी हम वो प्रसाद चढ़ाते हैं। तो इस बात का विशेष ध्यान दें दोस्तों, मंदिर में या घर पर कहीं भी अगर अर्पित कर रहे हैं तो प्रसाद में अगर तुलसी दल डाला हुआ है तो भगवान शिव को नहीं अर्पित करना चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। वह प्रसाद अन्य देवी देवताओं को जरूर आप अर्पित कर दें, लेकिन भगवान शिव को तुलसी दल डाला हुआ प्रसाद न चढ़ाएं। इस चीज़ का आप विशेष ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों, यह थी कुछ विशेष जानकारियाँ। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।